Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Railway vacancy 2024 के बारे में हम बात करेंगे। अगर आप इंडियन रेलवे में contract basis जॉब चाहते हैं, contract basis जो जॉब रहती हैं कुछ फिक्स टर्म के लिए आपको यहाँ पर नौकरी करने को मिलता है, तो अगर आप ऐसी कोई जॉब चाहते हैं इंडियन रेलवे में तो अभी यहाँ पर vacancy रिलीज़ हुई है कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से। यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट के लिए vacancy आई हुई है जिसमें आपका कोई भी एग्जामिनेशन नहीं होगा, ना ही आपको कोई फीस पे करनी होगी। सिंपल सा एक इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बेस पर आपका यहाँ सिलेक्शन रहेगा। ओके, सैलरी की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया अलग-अलग पोस्ट हैं, वेरियस पोस्ट vacancy है, तो इसमें आपकी अकॉर्डिंग टू पोस्ट आपकी सैलरी डिपेंड करती है। तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार, छप्पन हज़ार पर मंथ आपको यहाँ पर सैलरी मिल रही है। सो इंडियन रेलवे में contract basis भर्ती के लिए ये नोटिस है। जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो कॉन्ट्रैक्ट भर्ती के लिए वो आगे वीडियो में बने रहिए। ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में दूंगी, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं वीडियो को कंटिन्यू रखिएगा। चलिए हम इसका नोटिफिकेशन देखेंगे। सो, अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं ये कोंकण रेलवे कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से नोटिस रिलीज हुआ है और यहाँ पर ये जो नोटिस है 9 मई 2024 को रिलीज़ किया गया है। एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। Konkan railway corporation limited KRCL, a public sector undertaking under the Ministry of Railway having its corporate office at CVD Belapur, Navi Mumbai. Okay, इसका जो ऑफिस है corporate office. Invite applications for the following post on fixed term contract basis and on fixed remuneration basis for various project. Means आपको फिक्स टर्म के लिए, फिक्स टाइमिंग के लिए यहाँ पर आपको भर्ती किया जाएगा और आपकी जो सैलरी रहेगी वो भी फिक्स रहेगी पर मंथ। यहाँ आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है ये वन ईयर का है, एक साल के लिए यहाँ पर आपकी भर्ती की जा रही है। हो सकता है आगे एक्सटेंड भी कर दी जाए, एक्सटेंड होती भी है, कई बार यहाँ पर एक्सटेंड होती है। तो वन साल, वन ईयर के लिए तो आपकी यहाँ पर भर्ती रहेगी ही, साथ में आगे आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सटेंड किया जा सकता है। चलिए अब हम यहाँ पर पोस्ट देखेंगे। तो देखिए ये जो पोस्ट है इसमें ए ई ई कॉन्ट्रैक्ट जिसमें तीन है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए तीन है, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए पंद्रह है, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट सिविल के लिए चार हैं, डिज़ाइन असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए दो है, टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए पंद्रह है। टोटल यहाँ पर कैटेगरीज वाइज आप देख सकते हैं, साथ में टोटल फोर्टी टू है।
ओके, अब यहाँ पर आप सैलरी देख सकते हैं जो पर मंथ आपको यहाँ पर मिलेगी। तो फर्स्ट जो रहेगी वो यहाँ पर छप्पन हज़ार सौ से स्टार्टिंग है। सेकंड जो पोस्ट है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए चवालीस हज़ार नौ सौ पर मंथ रहेगी। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ है। डिज़ाइन असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए पैंतीस हज़ार चार सौ और टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ है। तो ये आपकी पोस्ट पर के हिसाब से है, पच्चीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चवालीस हज़ार और छप्पन हज़ार किस पोस्ट के लिए आप इसमें अप्लाई करते हैं। लेकिन अप्लाई करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आप एलिजिबल किस पोस्ट के लिए हैं, तो आगे हम कवर करेंगे। साथ में यहाँ भी आप देख सकते हैं कि house rent, H R A, H R A वगैरह जो अदर अलाउंसेज हैं वो भी आर नॉट प्रोवाइडेड, आपको प्रोवाइड नहीं किए जाएंगे, डी ए वगैरह, क्योंकि यहाँ पर आपका contract basis bharti है तो फिक्स जो सैलरी इन्होंने मेंशन की हुई है अभी आपने देखी, ये आपको पर मंथ दी जाएगी। अदर अलाउंसेज वगैरह के बारे में आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि remuneration of premium paid for life insurance to the extent of rupees 500 per month obtained from a recognised insurance company. तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। मोबाइल फ़ोन अलाउंस वगैरह यहाँ पर देखेंगे आप, हेल्थ बेनिफिट्स, ट्रेवल फैसिलिटी, ठीक है। तो इसके लिए एक्सपीरियंस, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है वो हम देख लेते हैं। अभी आप देख लीजिए age, the candidate should not be more than prescribed age on इतना। तो यहाँ पर जो डिटेल है पोस्ट की वो हम यहाँ नीचे देखेंगे, स्क्रॉल करेंगे तो आपको मिल जाएगी। पहले आप यहाँ पर ये इंटरव्यू के थ्रू आपका सिलेक्शन होगा, तो आप ये देख लीजिए mode of selection, walk in interview, date time जो दी गई है, टाइमिंग आपकी 9 से 12 रहेगी और आपका जहाँ पर आपको पहुँचना है इंटरव्यू के लिए, किस पोस्ट के लिए आपको कहाँ कि, किस डेट में आपका होगा इंटरव्यू। सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 5 जून को रहेगा, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए 10 जून को रहेगा, जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट सिविल के लिए 12 जून को है, डिज़ाइन असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए 14 जून को है, टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए 19 जून एंड एईए कॉन्ट्रैक्ट के लिए 21 जून 2024। और ये आपका वेन्यू ऑफ इंटरव्यू दिया गया है, इस लोकेशन पर, इस एड्रेस पर आपको पहुंचना होगा। मींस आपको नवी मुंबई में जो इनका ऑफिस है वहां पर आपको यहाँ पहुंचना होगा इंटरव्यू के लिए। चलिए अब जा बाकी की जो भी डिटेल है वो आप यहाँ पर देख लेंगे। पोस्ट वाइज जो डिटेल यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वगैरह पोस्ट के हिसाब से। तो देखिए यहाँ पर पोस्ट है सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए, इसमें फुल टाइम इंजीनियरिंग में डिग्री या डिप्लोमा अगर आपने इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में ली हुई है और 60% मिनिमम मार्क्स आपके होने चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एक्सपीरियंस 1 ईयर का, देखिए यहाँ पर जितनी भी ये पोस्ट है ना सभी में एक्सपीरियंस मांगा गया है, किसी में 1 ईयर का है, किसी में 4 ईयर का है, 2 ईयर का है, 6 ईयर का है, ये अलग अलग है। आईटीआई होल्डर्स के लिए vacancy है, लेकिन एक्सपीरियंस अभी में रिक्वायर्ड है। सो अगर आप एक्सपीरियंस आपके पास है तो ही आप अप्लाई कीजिएगा। अपर एज लिमिट सभी के लिए आप देख पाएंगे, पोस्ट वाइज यहाँ पर डिटेल दी गई है। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए भी same experience, qualification, age same है यहाँ पर। सिविल के लिए तो आपने सिविल से किया हो डिग्री या डिप्लोमा, और यहाँ पर एज वगैरह सारा सब कुछ सेम है। डिज़ाइन असिस्टेंट के लिए ITI draughtsman electrical, diploma in electrical engineering में अगर आपने किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। Candidate with knowledge of auto CAD, ठीक है, मिनिमम एट ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है अगर आप आईटीआई होल्डर हैं, और अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो फिर आपको छः साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर रखा गया है। एज आप यहाँ देखेंगे 45 अपर एज लिमिट रखी गई है। जॉब लोकेशन यहाँ पर बताई गई है कि आपकी जो प्लेसमेंट पोस्टिंग है वो as per project requirement KRCL in all over India में कहीं भी जहाँ भी रिक्वायरमेंट होगी वहाँ आपकी पोस्टिंग की जा सकती है। देखिए टेक्निकल असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल के लिए भी आईटीआई होल्डर एलिजिबल है, तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। 45 अपर एज लिमिट यहाँ पर भी रखी गई है, ठीक है। तो ये सारा सब कुछ आपको यहाँ पर दिया गया है। अब जैसे इसमें देखेंगे ए ई ई कॉन्ट्रैक्ट के लिए any project site of electrical department of KRCL establishment, location यहाँ पर दी गई है। Qualification full time engineering degree diploma electrical electronics mechanical में आपने किया हुआ हो, अपर एज लिमिट 45 है, सिक्स ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर भी मांगा गया है। सो एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो ही आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर के लिए नहीं है, contract basis bharti है। अगर आप इंटरेस्टेड हो और आप इसके लिए एलिजिबल हो तो अप्लाई कर सकते हैं। इंडियन रेलवे फ्रेशर के लिए जो recruitment notification रिलीज़ होना है उनसे रिलेटेड वैसे मैंने वीडियो अपलोड कर दिए हैं, आप विजिट कर लीजिएगा। आई बटन पर आपको लिंक दूंगी, फिर भी आप किसी पोस्ट के बारे में अगर आप इंफॉर्मेशन चाहते हैं आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.